मित्रों नमस्कार। Jai Study के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में मैं सर्वेश आप लोगों का स्वागत करता हूँ। आज हम मुख्य परीक्षा के लिए जो आधुनिक भारत खंड है उससे संबंधित चर्चा पर चर्चा करेंगे। और सबसे पहले एक छोटा सा या संक्षिप्त परिचय हम आधुनिक भारत का जो सिलेबस दिया हुआ है उस पर करेंगे। आधुनिक भारत का अगर आप सिलेबस देखें तो आप पाएंगे कि आधुनिक भारत का सिलेबस कुछ इस तरीके से है कि आधुनिक भारतीय इतिहास जो कि सत्रह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक है, उसके उसमें महत्वपूर्ण घटनाएं दी हुई हैं, व्यक्तित्व की चर्चा की गई है और समस्याएं, यानी कि इस दौर में 1757 से 1947 में जो भी हमारी महत्वपूर्ण घटनाएं हुई हैं, चाहे वो प्लासी का युद्ध हो, बक्सर का युद्ध हो या असहयोग आंदोलन हो, सविनय अवज्ञा आंदोलन हो, वो सारा प्लस में जो भी महान विभूतियां हुई हैं जिन्होंने इसमें योगदान दिया, मान लीजिए सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, रविन्द्रनाथ टैगोर या अन्य कोई भी महान विभूतियां। इसके अलावा स्वतंत्रता संघर्ष या स्वतंत्रता संग्राम जो है हमारा, इसके जो विभिन्न चरण हैं उनको शामिल किया गया है। देश के विभिन्न भागों से इसमें अपना योगदान देने वाले महत्वपूर्ण व्यक्तियों एवं उनका योगदान इसमें है। फिर एक खंड जोड़ा गया है स्वतंत्रता के पश्चात देश का एकीकरण और पुनर्गठन। तो ये तीन सब टॉपिक में हमारा इस तरीके से सिलेबस दिया हुआ है आपका। हालांकि इसमें हमें पढ़ना तो काफ़ी ज़्यादा पड़ेगा, तीन लाइन का सिलेबस नहीं है ये, पर फिर भी अब कुछ बातों को मैं क्लियर कर देता हूँ आपको यहाँ पे पढ़ाने से पहले। देखिए, मेरा मानना ये है कि आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि मुख्य परीक्षा या प्रीलिम्स कुछ भी के लिए क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। ठीक है, क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है। अगर आप इसमें कंफ्यूज रहे तो आपकी सफलता में बाधा उत्पन्न होगी। ठीक है, जो पढ़ना है वो बार बार पढ़ना है, इतना पढ़ना है कि वो आपको अच्छे से याद हो जाए। ठीक है, और जो छोड़ना है उसकी तरफ हमको देखना भी नहीं है। ठीक, ताकि क्योंकि हमारे पास बहुत कुछ है पढ़ने के लिए। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात, ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि इतिहास को याद करना बड़ा कठिन काम है, उसमें बहुत सारी डेट्स होती हैं, याद आसानी से नहीं होता है। तो ये आप भूल जाइए, अगर मेरे साथ आप पढ़ेंगे तो आपको चीज़ें याद भी होंगी, और ये भी भूल जाइए कि आपको बहुत सीमित तथ्य याद रखना पड़ते हैं, जीएस के लिए तो बहुत ही सीमित।
ठीक है? और विश्लेषण पर्याप्त मात्रा में अगर जानते हैं आप तो आपका काम आसानी से बन जाएगा। ठीक? तो ये हमने सिलेबस की बात कर ली, एक बार फिर से देख लें सिलेबस। ठीक? सिलेबस में देख लिया हमने। अब जो पहला टॉपिक है, जैसे मैंने कहा कि हम बहुत सिलेक्टेड जो होगा वही पढ़ेंगे, बाकी नहीं पढ़ेंगे। तो आज के लिए जो हमने टॉपिक डिसाइड किया है वो है मुग़ल साम्राज्य का पतन, क्योंकि एक बहुत महत्वपूर्ण घटना है। ये वो घटना है जहाँ से मध्यकाल को हम समाप्त मान सकते हैं या माना जाता है, ठीक, और आधुनिक काल शुरू। हालांकि इस पे एक डिबेट है कि आधुनिक काल कब आया कब नहीं आया, लेकिन उस डिबेट में हमको नहीं पढ़ना है। हम जो पढ़ रहे हैं वो जीएस के लिए पढ़ रहे हैं, तो मोटे तौर पर ही हम मान सकते हैं। ठीक है, तो मुग़ल साम्राज्य के पतन से पहले मैं दो आपको मैप दिखाना चाहूँगा। इन मैप से आपको वास्तविक तस्वीर दिखाई पड़ेगी। देखिए, पहला मैप ये है, इसमें आपको मुग़ल साम्राज्य के विस्तार के बारे में जानकारी मिलेगी। ठीक, कितना बड़ा मुग़ल साम्राज्य है। और इस मुग़ल साम्राज्य में अगर आप देखें तो आपको समझ में आएगा कि 1530 तक जो मुग़ल साम्राज्य है वो इतना है। ठीक है, उसके बाद मुग़ल 1605 में जो होते हैं वो इतना और विस्तृत हो जाते हैं, ये सारा एरिया कवर कर लेते हैं। फिर जो है 1707 में ये एरिया भी जुड़ जाता है मुग़लों के अधीन, ये कंडीशन। लेकिन अब दूसरा फिगर देखिए आप, ये फिगर है सत्रह यानी इसको हम कह सकते हैं बक्सर के युद्ध का टाइम पीरियड। बक्सर के युद्ध के समय क्या स्थिति बन रही है, तो आप देखिए मुगल तो बस इतने से में रह गए, बाकी देखिए ये रहे हमारे मुगल इतने से, बाकी यहाँ अवध का नवाब आ गया, यहाँ बंगाल का नवाब है, ठीक है, यहाँ दुर्रानी एम्पायर अफगानों का, ये राजपूत, फिर मराठा भी आ गए हैं, बहुत सारे आ गए, नीचे हैदराबाद का निजाम है, ये मैसूर है, ये नवाब ऑफ कर्नाटक है, छोटे छोटे बहुत सारे राज्य हैं। मतलब लगभग लगभग 50 से 60 साल के बीच में इतना बड़ा साम्राज्य समाप्त होकर के सिर्फ दिल्ली और उसके आसपास के क्षेत्र तक सिमट जाता है। और फिर हम ये भी देखेंगे कि वो किसी ना किसी की कठपुतली बन के रह जाता है, कभी मराठों की कठपुतली बन जाता है, कभी अंग्रेज़ों की कठपुतली बन जाता है। और फिर हम देखेंगे कि अठारह सत्तावन के विद्रोह से पहले एक घोषणा होती है कि बहादुर शाह ज़फ़र को जो सुविधाएं मिलती हैं वो उसके पुत्रों को नहीं मिलेंगी। बहरहाल अब आए, अगर हम ध्यान से देखें तो हमको कुछ चीज़ें समझना होंगी कि मुग़ल साम्राज्य के पतन के लिए बहुत सारे कारण उत्तरदायी हैं, एक कारण तो नहीं हो सकता है। उसमें सर्वाधिक जो डिबेट है वो है औरंगज़ेब के उत्तरदायित्व को लेके कि औरंगज़ेब कितना ज़्यादा इसके लिए उत्तरदायी था। ठीक, कुछ लोग हैं वो औरंगज़ेब को जो है डिफेंड करते हैं, वो कहते हैं नहीं बहुत पहले से ही कमियां चली आ रही थी, औरंगज़ेब ने तो बल्कि रोका। कुछ लोग औरंगज़ेब को बहुत अधिक उत्तरदायी मानते हैं। हम ये मानते हैं, जैसा कि सतीश चंद्र अपनी बुक में लिखते हैं, जो एनसीईआरटी है, मैं एनसीईआरटी से बाहर नहीं जाऊंगा, आप लोग भी याद रखें जिनका इतिहास ऑप्शनल है वो अपनी ऑप्शनल वाली नॉलेज को जीएस में अगर उतारेंगे तो एक उनको नुकसान हो सकता है कि आपका पेपर छूट सकता है। ठीक है, ठीक है, क्योंकि जब ऑप्शनल वाली नॉलेज को आप उतारेंगे तो आपको बहुत सारे पॉइंट्स व्यापक दृष्टिकोण से याद होंगे जो कि नहीं चाहिए यहाँ में। तो हम यहाँ मान के चलते हैं कि औरंगजेब का उत्तरदायित्व था काफ़ी हद तक, नहीं तो कुछ मामलों में तो था ही। ठीक है, अब उन उत्तरदायित्व में सबसे पहले हम उठाते हैं दक्षिण नीति। देखिए मैं यहाँ पे कुछ फिगर्स बना रहा हूँ, उन फिगर्स को देखिएगा और उससे आपको समझ में आएगा। ये चार शासकों के फिगर हैं। मैं बहुत अच्छा नहीं बना लेकिन काम चला हुआ है। और एक अभी तीन ही बना लेते हैं। ठीक है, पहला जो है ये समुद्रगुप्त के लिए, दूसरा अलाउद्दीन खिलजी, तीसरा जो है वो है मोहम्मद तुगलक। प्रीलिम्स के लिए तो इनके बारे में थोड़ा बहुत जानकारी चाहिए ही पड़ेगी आपको। एक चौथा हम देखेंगे औरंगजेब के लिए। मोटी बात यह है कि अगर समुद्रगुप्त को हम लें तो जब इसने अपनी दक्षिण की विजय की उत्तर से, तो इसने वहां के शासकों पर सीधे शासन नहीं किया, सीधे शासन नहीं किया, बल्कि उनसे कर लिया और उनको स्वायत्तता प्रदान की। कर के बदले स्वायत्तता प्रदान की, यानी कि वो अपना शासन स्वयं संचालित करते। इसका मतलब ये कि यहाँ से टैक्सेस तो वो वसूल करता था, लेकिन वो यहाँ पर सीधे शासन संचालन नहीं करता था। ठीक, एक बात हमने देख ली। अब आए अलाउद्दीन खिलजी पे। इसने भी यही सेम चीज़ की कि इसने दक्षिण पर विजय प्राप्त की। वहाँ के राजा, चाहे वो देवगिरी के यादव हो या कोई और हो, उनको अपने अधीन किया, लेकिन शासन संचालन की स्वायत्तता उनको प्रदान की। बदले में क्या लिया? राजस्व वसूली की, राजस्व लिया, उपहार लिए, लेकिन दक्षिण को सीधे शासन के अंतर्गत नहीं लेके आया। हालाँकि उस समय जो दक्षिण भारत है वो बहुत संपन्न है और उसकी संपन्नता के कारण कई सारे हैं, वो हम यहाँ चर्चा नहीं कर रहे हैं। पर हम देखें कि दक्षिण भारत बहुत संपन्न है और हर शक्तिशाली उत्तर भारतीय को ये लगता है कि दक्षिण भारत को जीतकर हम जो है और अधिक आर्थिक रूप से सशक्त हो सकते हैं, आर्थिक रूप से सशक्त हो सकते हैं। ठीक है, तो हर राजा जो कि ताकतवर है वो ये प्रयत्न करता है, चाहे वो समुद्रगुप्त हो, फिर चाहे वो अलाउद्दीन खिलजी हो, चाहे वो मोहम्मद तुगलक हो, और अब चाहे औरंगजेब। अब हम इसको औरंगजेब से लेंगे, ये वाला जो है ये औरंगजेब हो गया। देखिए, समुद्रगुप्त और अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया कि सीधे शासन नहीं किया, उन राज्यों को जीत लिया, राजस्व वसूली की, उपहार लिया उनको, लेकिन स्वायत्तता दी। मोहम्मद तुगलक ने क्या किया, इसको सीधे शासन के अंतर्गत लाने का प्रयत्न किया। परिणाम क्या हुआ? परिणाम अब देखिए, उस समय का जो संचार था, उस समय की जो भौगोलिक दशाएँ हैं वो तो आज भी लगभग वैसी है। उसमें यह संभव नहीं था कि उत्तर भारत की शक्ति इतनी आसानी से दक्षिण पर कब्जा कर सके, खास तौर पर जब वहाँ की भौगोलिक परिस्थितियाँ इतनी दुर्गम किस्म की हैं।
तो बजाय आर्थिक रूप से लाभकारी होने के लिए ये सौदा नुकसानदायक हो जाता था। इसलिए परिणाम ये हुआ कि जहाँ अलाउद्दीन खिलजी और समुद्रगुप्त को अपनी दक्षिण की वजह से लाभ होता है और वो उत्तर भारत में और सशक्त होते हैं, वहीं मोहम्मद तुगलक और औरंगज़ेब चूंकि ये सीधे शासन में लाने का प्रयत्न करते हैं तो परिणाम क्या होता है, इनको वो नासूर बन जाता है, इनके लिए एक समस्या खड़ी हो जाती है दक्षिण के रूप में, क्योंकि अब तक मराठा आ गए थे और मराठा किसी भी कीमत पर अपनी स्वायत्तता नहीं देना चाहते थे। तो दक्षिण नीति जो कि ठीक प्रकार से औरंगज़ेब द्वारा इतिहास से सीख नहीं ली गई, उसमें वो उलझ गया और उलझता ही चला गया। परिणाम ये हुआ कि मुग़ल साम्राज्य का बहुत अधिक धन की हानि हुई, आर्थिक और सैनिक, आर्थिक व सैनिक दोनों किस्म की हानि हुई। ठीक, तो आपको मेरे हिसाब से समझ में आओगा कि दक्षिण नीति का क्या नुकसान हुआ। ये एनसीईआरटी में है, ये चीज़ पुरानी वाली जो एनसीईआरटी आती है वहाँ आप देख लीजिएगा, कुछ और समझाने का तरीका अपना अलग-अलग हो सकता है। ठीक है, तो पहली बात तो ये। अब दूसरी चीज़ आ जाए, राजपूत नीति। तो हमने देखा था कि जब भारत में अकबर आया तो अकबर की जो राजपूत नीति है उसमें वो इतनी बेहतर है कि राजपूत मुगलों के की सशक्त भुजा बन जाते हैं। यानी आप देखिए हल्दी घाटी का युद्ध देखिए, हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के विरुद्ध कौन लड़ रहा है, तो हम देखेंगे कि महाराणा प्रताप के विरुद्ध मानसिंह के नेतृत्व में सेना है। ठीक, तो हम देखेंगे कि बड़े-बड़े अभियान जो अकबर के समय में हुए उनके नेतृत्व जो किया वो राजपूतों ने किया। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि अकबर के दौरान राजपूत मुगलों की एक सशक्त भुजा बन गए थे, जो कि शक्ति संतुलन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट थे। इसके बाद हम अगली चीज़ तो को देखें, औरंगज़ेब के समय में कुछ ऐसे कारक बने, मैं ये नहीं कहूँगा कि सिर्फ इसके लिए औरंगज़ेब दोषी था, पर कुछ ऐसे कारक बने जिसके कारण औरंगज़ेब का अनेक राजपूत राजाओं से टकराव हुआ।
और उस टकराव का परिणाम ये हुआ कि औरंगज़ेब को एक तरफ़ नुकसान हुआ, दूसरी ओर जो राजपूत अभी तक मुगलों के प्रति स्वामी भक्त थे, वो अब स्वतंत्रता की कामना करने लगे। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई होगी। तो यानी कि एक गलत दक्षिण नीति और एक गलत राजपूत नीति ने औरंगज़ेब के पास वो चीज़ें समाप्त कर दी है। औरंगज़ेब के आने वाले समय के लिए उन चीज़ों को समस्या बना दिया जो कभी ताकत हुआ करते थे मुग़ल साम्राज्य का। तीसरा, धार्मिक नीति। हमने देखा था कि या हम पढ़ेंगे, थोड़ा बहुत जीएस में तो पढ़ना ही है इतना तो कम से कम, कि चाहे वो सुलह कुल हो या तौहीद इलाही या दीन इलाही जिसको कहते हैं, इसके माध्यम से अकबर का प्रयास एक धर्म सहिष्णु धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना करना रहा, जिसमें एक गंगा जमुना संस्कृति पनपती है, जिसमें सभी को समान माना जाता है। ठीक, सभी को समान माना जाता है। लेकिन कुछ कारणवश औरंगज़ेब जो है वो कठोर धार्मिक नीति अपनाता है और कठोर धार्मिक नीति का परिणाम ये होता है कि आम हिंदू जनता में या गैर मुसलमान जनता में उसकी छवि वो नहीं रह जाती जो कि औरंगज़ेब या कुछ हद तक जहांगीर और शाह शाहजहां कैरी ऑन करते हुए आ रहे थे। ठीक, तो हमने देखा सबसे पहले कि औरंगज़ेब का उत्तरदायित्व किया क्या था। इसके बाद जब किसी राज्य के समक्ष कुछ समस्याएँ आती हैं तो ये भी निर्भर करता है कि उसके औरंगज़ेब की मृत्यु 1707 में हो गई, 1707 में भाई मृत्यु हो गई, 1707 में मृत्यु हो गई तो उसके बाद के जो शासक थे, जैसे बहादुर शाह प्रथम बैठा या उसके बाद कोई और बैठा या कोई ऐसे योग्य उत्तराधिकारी ही नहीं आए कि उस समय मुग़ल साम्राज्य के समय जो समस्याएँ उत्पन्न हो रही थी उनका हल उनके पास होता। एक के बाद एक ऐसे अयोग्य उत्तराधिकारी आए कि वो अयोग्य उत्तराधिकारी अपने ही सामंतों या अमीरों के हाथ की कठपुतली बन गए।
एक कंडीशन तो ये भी थी कि, कि मुग़ल बादशाह अपने ही वज़ीर से बहुत लंबे समय तक भागता रहा। तो आप समझ सकते हैं कि कितने कमज़ोर हो गए होंगे ये लोग। जब राजा कमज़ोर हुआ या बादशाह कमज़ोर हुआ तो दरबार में गुटबंदी ने पाँव पसारने शुरू कर दिए। अपने अपने हित में गुटबाजी होने लगी। ये चाहने लगे अमीर कि उनके एक ऐसा शासक बैठाया जाए जो उनके अनुरूप चले। ठीक है, इसमें आप लोग देखेंगे सैयद बंधुओं का नाम, सैयद बंधुओं का नाम आप पढ़ेंगे, जिनको इतिहास में किंग मेकर या नृप निर्माता कहा जाता है। ठीक, इसके अलावा अमीर वर्ग का भी पतन हो गया। जिन मुगलों को हम ऐसे रूप में जानते थे या मुगल अमीरों को जो बहुत ही अनुशासित और अपने जीवन में नैतिक रूप से उन्नत थे, उनका पतन होने लगा। एक कारण और जो हम शुरुआत में ही देख सकते हैं कि जो मुगलों का जो उत्तराधिकार का नियम था वो दोषपूर्ण था। हमारे हिंदुस्तान में जो पुराने राज्य थे वहाँ सामान्यतः जो ज्येष्ठ पुत्र होता था, ज्येष्ठ पुत्र, ज्येष्ठ पुत्र को राजा बना दिया जाता था। लेकिन जो तैमूरिया परंपरा थी, तैमूरिया परंपरा में ऐसा नहीं था। तैमूरिया परंपरा यानी तैमूर के वंशजों की परंपरा, उसमें या तो राज्य का विभाजन होता था, जैसा कि हमने देखा हुमायूं ने अपना राज्य का बंटवारा अपने भाइयों में कर दिया था, या फिर राज्य के लिए युद्ध होते थे, जैसे औरंगजेब का अपने भाई दारा शिकोह से युद्ध। ठीक है, तो जाहिर सी बात है कि ये एक उथल पुथल की स्थिति होती थी, शासन सत्ता कमजोर होती थी, ठीक, आर्थिक रूप से कमजोर होते थे ये लोग, सैनिक दृष्टि से कमजोर होते थे, गुटबाजी को बढ़ावा मिलता था, ये सारे कारण इससे उपजते थे। और उसके बाद अगर योग्य शासक गद्दी पर ना बैठे तो समस्याएँ और अधिक खतरनाक हो जाती थी। तो ये भी एक कारण रहा। दूसरी चीज, यहाँ पर एक आप ऐसा समझ सकते जैसे केमिस्ट्री में कुछ रिएक्शन होती हैं, वैसे ही जब केंद्र में शक्ति कमजोर हुई, तो परिणाम ये हुआ कि बहुत सारी क्षेत्रीय शक्तियों का उदय होना प्रारंभ हो गया। ठीक है, जैसे जाट, जैसे सिख, जैसे मराठा, ठीक। इसके अलावा कई ऐसे अमीर थे जिन्होंने स्वतंत्र रियासतों का निर्माण किया, जैसे अवध का नवाब, जैसे बंगाल, जैसे हैदराबाद का निज़ाम, ठीक। तो जब केंद्र में मुगल बादशाह कमज़ोर हुआ तो परिणाम ये हुआ कि क्षेत्रीय शक्तियों का उदय होता है, जाट, सिख, मराठा जैसी, और मुगल अमीर भी अपनी स्वतंत्र रियासतें स्थापित कर लेते हैं, अवध, बंगाल, हैदराबाद जैसी। परिणाम ये होता है कि केंद्र में शक्ति और अधिक कमज़ोर हो जाती। ठीक। इधर इसी दौर में जब केंद्र में शक्ति कमज़ोर होती है तो बाहर से भी आक्रमण होते हैं। इनमें दो आक्रमण, नादिर शाह का एक आक्रमण और दूसरे अहमद शाह अब्दाली के बार बार होने वाले आक्रमणों ने तो समझ लीजिए रही सही कसर को पूरा कर दिया, बिल्कुल पोल खोल के रख दी किसकी, मुगल साम्राज्य की, जो थोड़ी बहुत बनी हुई थी उनकी रेपुटेशन वो भी समाप्त हो गई। ठीक है, तो ये तो हुआ ये। उसके बाद देखिए फिर इसी दौरान क्या हुआ, ब्रिटिश साम्राज्यवादी शक्तियों का उदय हुआ। तो आए तो ये लोग व्यापार के लिए थे, व्यापार के लिए आए थे, लेकिन इनकी जो विचारधारा थी, विचार शुरू से ही साम्राज्यवादी था, और इस चीज को पहचानने वाले कुछ सीमित लोग थे, जिनमें से हम एक नाम ले सकते हैं टीपू सुल्तान और हैदर अली का, जिन्होंने इनकी सोच को पहचान लिया था। ठीक, इन्होंने भी पैर पसारना शुरू कर दिए। जब इन्होंने पैर पसारना शुरू कर दिए तो और कमजोर हुआ। अब कुछ और भी कारण हैं, जैसे सैनिक कमजोरी। नौसेना कभी भी इतनी शक्तिशाली नहीं रही थी मुगलों की जैसे कि होना चाहिए थी। ठीक है ना।
तो और जब राज्य कमज़ोर हुआ, उनके पास पैसा नहीं था, आर्थिक रूप से कमज़ोर हुए तो परिणाम ये हुआ कि सेना और कमज़ोर हो गई। ठीक है? तो यहाँ तक तो हमने देखा ये वो कारण थे जो कि औरंगज़ेब के पतन के बाद धीरे धीरे डेवलप हो रहे थे, औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद धीरे धीरे बढ़े। जो होते हैं, देखिए, इसको अगर मैं एक नाम देने की कोशिश करूँ तो वो एकीकृत राजतंत्र की कमजोरी। एकीकृत राजतंत्र की ये डिमांड होती है कि केंद्र में योग्य शासक होना बहुत ज़रूरी है। अगर योग्य शासक नहीं होगा तो ये सारे परिणाम आएँगे जो हमने ऊपर पढ़े। ठीक? दरबारी गुटबंदी भी होगी, जो भी हम ऊपर पढ़ के आए कारण, वो सारे कारण होंगे। ठीक है? जैसे एक बार देख लीजिए फिर से। दरबार में गुटबंदी होगी, अमीर वर्ग का पतन भी होगा, ठीक है? क्षेत्रीय शक्तियों का अगर उदय होगा तो रोका नहीं जा पाएगा। बाहर से भी आक्रमण होंगे क्योंकि आप शक्तिहीन हो जाओगे। अगर कोई साम्राज्यवादी शक्ति पाँव पसार रही है तो आप योग्य नहीं हो तो उनकी वास्तविक मनोदशा आप नहीं समझ पाओगे। आप सैन्य कौशल पर, सैन्य शक्ति पर पर्याप्त ध्यान नहीं दोगे, और भी जो समस्याएँ होंगी उनका भी हल आपके पास नहीं होगा। ठीक है? तो ये सारे कॉजेस थे। दो कारण जो है, एक कृषि संकट और दूसरा जागीरदारी या मनसबदारी संकट, इसको भी हम समझ लेते हैं, उसके बाद हमारा लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा। ये वो संकट हैं जो वास्तव में मुगल साम्राज्य के प्रारंभ से ही थे या समस्याएँ हैं, और शनै शनै इनका रूप विकराल हो गया। शनै शनै इनका रूप विकराल हो गया। प्रारंभ में मनसबदारी व्यवस्था मुगलों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सैन्य प्रशासनिक व्यवस्था थी, जो उनकी ताकत थी। लेकिन इसमें कुछ खामियाँ थीं। वो खामियाँ क्या थीं, उसको हम समझेंगे। इस दौर को नॉर्मली हम सामंतवाद का दौर कहते हैं। इस दौर को सामंतवाद का दौर कहते हैं। तो मुगलों के अधीन जो सैन्य प्रशासक वर्ग होता था, उसको सामान्यतः नकद वेतन नहीं दिया जाता था।
बल्कि उनको जागीर दी जाती थी। जागीर यानी ऐसा कृषि भूमि क्षेत्र जिससे आमदनी होगी और इस आमदनी से क्या होगा कि वो मनसबदार अपने अधीन सेना रखेगा, प्लस अपना वेतन भी प्राप्त करेगा। तो क्या व्यवस्था थी मनसबदारी व्यवस्था में कि मनसबदारों को जागीर दी जाएगी और नगद वेतन नहीं दिया जाएगा, बल्कि जागीर दी जाएगी। जागीर से जो आमदनी होगी, ये कृषि उपज के रूप में या कृषि राजस्व के रूप में, उससे ये लोग सेना रखेंगे प्लस अपना वेतन भी निकालेंगे। शुरुआत में तो सब ठीक था, हालाँकि कुछ गड़बड़ ज़रूर थी। जैसे जागीर का जो आकलन किया जाता था कि इससे उपज कितनी होगी या इससे कितना राजस्व प्राप्त होगा, वो अनुमानित आकलन और वास्तविक प्राप्ति, इसमें अंतर प्रारंभ से ही देखा जा रहा था। अनुमान बहुत अधिक लगाया जाता था, बढ़ा चढ़ा के दिखाया जाता था, वास्तविक प्राप्ति उसके अनुरूप नहीं होती थी। तो ये समस्या तो शुरू से ही थी। दूसरी समस्या अब ये भी हम देखेंगे कि 1605 में जब जहांगीर गद्दी पे बैठा, उस समय मनसबदारों की संख्या दो हज़ार उनहत्तर थी, 2069 थी। शाहजहां जब आया तो उसके समय मनसबदारों की संख्या 8000 हो गई और औरंगज़ेब के समय तो और बढ़कर 11450 हो गई संख्या। तो यानी जितने मनसबदार उनको बांटने के लिए उतनी ही अधिक जागीरों की आवश्यकता पड़ती, और जागीर तो के लिए उपजाऊ भूमि की आवश्यकता होती, उपजाऊ भूमि तो थी नहीं, या बसाने के लिए प्रयत्न हुए वो बहुत न्यूनतम स्तर पर हुए। ठीक है, तो ये एक संकट के रूप में उभर के आया मुगलों के कारण। मुगलों के समय में औरंगज़ेब के बाद अकबर या औरंगज़ेब, अकबर औरंगज़ेब भी एक योग्य शासक है, उसकी नीतियाँ भले ही कैसे भी हों, पर प्रशासक के रूप में योग्य है। जैसा कोई शासक होता तो शायद समस्या का समाधान होता, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। फिर इसके बाद हम देखेंगे कि कृषि संकट भी एक बड़ा कारण बना।
अकबर के ही समय से अगर हम मिला जुला के देखें तो लगभग 50 से 60 परसेंट के आसपास कर की अदायगी जो है कृषकों को देना होती थी, सब मिला जुला करके, जो कि काफ़ी अधिक थी। हालाँकि अगर मैं तुलना करूँ तो जो ब्रिटिश सरकार है, उस ब्रिटिश सरकार की तुलना में ये बहुत कम है। और तुलनात्मक रूप से इस समय किसान फिर भी खुशहाल थे। बहुत अच्छी दशा तो नहीं थी, लेकिन फिर भी खुशहाल थे। लेकिन समय के साथ एक और तो करों की दर बढ़ती गई, एक तरफ तो टैक्सेस बढ़ते गए कर की दर, दूसरी तरफ कृषि के विकास के लिए पर्याप्त प्रयास नहीं किए। कृषकों के पास इतना बचता नहीं था कि वो कृषि की उन्नति के लिए प्रयास कर पाते। सरकार की तरफ से ये प्रयास किए नहीं गए, कर की दर बढ़ रही थी। परिणाम ये हुआ कि एक कृषि संकट उभर कर मुगलों के सामने आता है और आप देखेंगे औरंगजेब के समय कुछ विद्रोह होते हैं। इन विद्रोहों का मैं आपको जिक्र कर देता हूं। ये थे जाटों का विद्रोह, दूसरा सतनामियों का विद्रोह और तीसरा सिखों का विद्रोह। कुछ इतिहासकारों ने इनको धार्मिक रंग देने की कोशिश की है, लेकिन वास्तव में इसके मूल में ये आर्थिक कारण ही थे। आप देखेंगे कि चाहे वो सिख हों, चाहे वो जाट हों या सतनामी, वास्तव में ये कृषि करने वाली या कृषि पर आधारित जातियां थीं जो कृषि करके अपना आजीविका लेती थी। इनमें बहुत सारे बड़े-बड़े जमींदार भी होते थे। जब इन पर अत्यधिक दबाव बनाया गया अधिक कर देने के लिए, कर वसूली के लिए, तो इन्होंने विद्रोह कर दिया, चाहे वो जाट हो, चाहे सतनामी हो या सिख हो। ठीक, तो इन सब कारणों से जो है मुग़ल साम्राज्य का पतन हो जाता है। और ये लगभग मैंने 10 कारण गिनाए हैं आपको। अगर आप इन 10 कारणों में से 5-7 कारण भी लिखाते हैं 200 शब्द में, तो आपका मोर देन सफिशिएंट हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है ना। तो ये आज के लिए इतना ही। कल फिर हम मिलेंगे आप लोगों के साथ एक नए लेक्चर के साथ। Thank you.